नमस्कार मैं मुहिद बिष्ट दोस्तो आजकल उत्राखंड में एक नाम काफी चर्चाओं में सल रहा है ये नाम है श्वेता महारा जो की पहले भोजपुरी कलाकार थी लेकिन बरतमान में क्रीम पॉडरा गीत सुपरीट होने के बाद में ये उत्राखंड में कहीं गीतों मे इन्होंने काम कर दिया है और आज एक महंगे कलाकार के रूप में इनको स्टेज प्रोग्राम में बुलाए जाता है अब इन्होंने कुछ दिन पहले सोचिल मीडिया में एक ऐसा सब्द बोला जिसे उत्राखंड में इनको काफी ज़्यादा जो है वो ट्रॉल होना पड़ा या यूं कहें इनको चर्चाओं माना पड़ा इन्होंने उत्राखंड मूल निवास और भुकानून जैसे एभिहान में जा रहे लोग रैली में शामिल हो रहे लोगों को नल्ला बिरुजगार कह दिया जिसकी बीडियो सोचिल मीडिया पे काफी तेज़ से वायल हो रही है हलांकि वीडियो में इन्होंने पूरा क्या कहा वो नहीं दिखाया गया जबकि काट काट के उसमें कुछ पॉइंट जोड़े गे हैं जिसमें वो नल्ला बिरुजगार और मैं अब मैं नियाओंगी भुकानून में मैं निललोंगी भुकानून कब तक ऐसे कई जैसे सब्द नियुक्त जिखनी अवाज उठानी थी जमीन का क्या करोगे क्या करोगे तुम इस भूकानून का करोगे क्या मुझे ये बताओ घ्यार रेली कर दी वहां रेली कर दी कोई फैदा नहीं इन सब चीज होगा श्री राम जी के नाम से तुम लोग पेज़ेस बनाके उल्टे सी जब ये मामला काफी तेज़े से गर्मी हुआ तो इनके उपर में कल एफायार भी दर्ज़ कर दी गई है जिसके बाद में लाइव वीडियो के माध्यम से लोगों से माफी भी वागी है मेरे जो शब्द थे किसी को ठेस पहुचाएगे उसके लाइव रेली सौरी लेकिन पापे से यह बोलूगी वो शब्द आम जंदा के लिए नहीं थे वो साफ साफ जो शब्द बोले गए हैं वो सिर्फ ये ट्रॉलर्स के लिए थे और जो भू कानून की आड़ में हम सब ल जरा करती हैं आप नजनिया हैं इसलिए गुसा होके इन्होंने ऐसे सब्दों का परियोग किया और नल्ला शब्द का अगर ये शपाई दे रही हैं कि नल्ला हम उसको बोलते हैं जो लोग विरुजगार होते हैं तो अब भाषा और परिभाषा की बात अगर हम करें वहीं इन्होंने जहां एक तरब का हैं कि नल्ला कोई गलब शब्द नहीं है वह विरुजगारयों के लिए शब्द हैं वहीं अगर जब उनको नचनिया कहे दिया तो ये इन्होंने गुस से माहत होके ऐशी बाते कर दिया अगर हम स्वेता महरा की बात माने तो इसमें कई सारे आ ये खड़े होते हैं अगर श्वेता महरा अपने बयानों में शटिक थी ठीक थी तो इन्होंने अपना वो वीडियो डिलीट क्यों करा दूसरी बात इन्होंने कहा कि मैं उस बात से आध हुई तो दोस्तों आज कला हम भासा की परिभाशा भी समझते हैं जब अगर हम आज किस हमने निर्ट्यों करके उनका मनुरंजन करते हैं अगर उनको हम नचन्या बोल दें तो इनको बड़ा बूरा लग जाता है वहीं अगर हम इनको कलाकार बोले तो ये बड़ा खुश जाता है जबकि परिभाशा एक ही है बस उसके बोलने के अंतर अलग-अलग हैं तो ये पर महराजी कह रही है कि इनको कहीं लोगों ने अनाप सनाप कहा क्या उनके घर में मा बहन नहीं क्या आपके घर में मा बहन नहीं है ऐसे कहीं सब्दों का वो कल अपनी लाइव वीडियो में सब्दों का इस्तेमाल कर रहे थी कह रहे थी, तो सबसे बड़ी बात ये है जब फेता महराजी से हमारा भी निवेदन है, अगर आपको कोई परिशान कर रहा है आपको कोई गाली गलॉज करता है आप शब्द कहता है, तो आप स्वतंत रहें, आप पुलिस पर सार्शन का सारा ले सकती है, आप इनके उपर में एफायार दर्ज करा सकती है और जब आप इनके उपर एफायार दर्ज नहीं कर रही है, आप इनको पुलिस में इनको नहीं घिसरतना चाहती, लेकिन आप वहीं पुरे उत्राखन का समाज जो समाज आपने लिए नहीं बलकि अपने आने वाले बहुश्यों के लिए लड़ रहा है उसको आप नापसनाप कह रही है ये कहीं से कहीं तक एक कलाकार को शोबा नहीं देता है और दूसरी बात अगर हम इसको दूसरे एंगल से भी देखें तो ये कहीं न कहीं एक publicity stunt भी हो सकता है क्योंकि मामला भी गर्म था और अगर ऐसे बेतुके बयान दे दो तो इससे ज़्यादा क्या होगा एक publicity इनको मिलेगी जिसे लोग इनको जानेंगे कहीं बार ऐसा होता है जब लोग कोई चीज लोहा गर्म होता तो उसमा हतोड़ा मानने की हर कोई सोचता है तो हो सकता है publicity stunt के लिए भी श्वेता महरा ने भी ये किया हो खैर फिलाल उन्होंने सभी लोगों से माफी मिमाई है और आपके क्या राय है क्या जो श्वेता महरा ने कहा वो ठीक था और क्या जो इनको लोग परिशान कर रहे है वो ठीक है ये तमाम सवाल आप से भी है और आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए कि वास्तव में है क्या मामला